Hello friends and welcome दोस्तों, Vishesh Gyan के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आपके समक्ष फिर से उपस्थित हूं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। दोस्तों जो टॉपिक है principle and rules for success in life, जो सीरीज में एक वीडियोज है, हर वीडियोज में मैं एक नए कंसेप्ट को, नए प्रिंसिपल को, नए टेक्निक्स को या नए रूल्स को डिस्कस करता हूँ, जिसका उपयोग करके अपने लाइफ में आप सक्सेस को हासिल कर सकते हैं। दोस्तों तो आज का जो टॉपिक है इस principle and rules for success in life, वो है हमारे मेमोरी से related, और ये प्रिंसिपल नंबर फाइव है। ऑलरेडी मैंने फोर प्रिंसिपल के बारे में डिस्कस कर चुका हूँ, और ये जो पांचवा प्रिंसिपल है, ये Photographic Memory Techniques के बारे में है। दोस्तों ये हमारा जो टेक्निक है, ये मेमोराइज कैसे हम चीज़ों को करेंगे, कैसे चीज़ों को रिट्रीव करेंगे, कैसे रिकॉल करेंगे और कैसे ज़्यादा दिन तक हम कोई चीज़ को याद रख सकते हैं, Permanent memory में हम कैसे उसको स्टोर कर सकते हैं, कैसे रिट्रीव कर सकते हैं, उसी से related है। क्योंकि मेमोरी का हमारे लाइफ में बहुत ही उपयोग है, खास करके student के लिए। अगर किसी चीज़ को अच्छे से वो मेमोराइज कर लेते हैं तो उनकी जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत ही चीज़ें आसान हो जाती है। दोस्तों तो आइए हम देखते हैं Photographic Memory Technique है क्या। सबसे पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, आप अपने ब्रेन को रिकॉल करने के लिए बोलिए कि अगर हम बात करें कि डीडीएलजे मूवी की हम बात करें, उसमें बोलें कि शाहरुख खान जरा सा झूम ले जो सॉन्ग है उसमें कौन सा ड्रेस पहना है, उसमें किसके साथ डांस कर रहा है, तो आपको तुरंत याद आ जाएगा। अगर मैं रंग दे बसंती की बात करूं, उसमें पूछूं कौन कौन से हीरो हीरोइन है, तो आपको याद आ जाएगा। इस तरह से मैं अगर बात करूं कि आप याद कीजिए कि आपके जो कॉलेज टाइम था, कॉलेज टाइम में आपको जो कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट कोई टीचर पढ़ाता था तो वो कौन था, आपका कैंटीन का कैसा रूपरेखा था, कैंटीन कहाँ पे था, आप कैसे जाते थे, कैसे कैंटीन का यूज करते थे। उसी तरह से मैं आपका बचपन से अगर हम प्राइमरी स्कूल की बात करें और हम आपसे पूछे कि प्राइमरी स्कूल में थे तो आपको साइंस का टीचर कौन था, तो ये चीज़ें आपको आसानी से याद हो जाती है। लेकिन यही बात हम पूछें कि आपके इंजीनियरिंग में जो आपने जो कोई टॉपिक पढ़ी है, चाहे आपने ग्रेजुएशन में कोई टॉपिक पढ़ी है, सपोज उस सब्जेक्ट का मैं कोई चैप्टर पूछूं कि कौन सा चैप्टर, कितने चैप्टर था, किस सब्जेक्ट में आप क्या पढ़े थे, तो आपको बस याद करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो इसके बारे में आप सोचे होइएगा कभी कि ऐसा क्यों होता है। तो दोस्तों इसका रीज़न यही है कि कुछ चीज़ें जो है हमारे Permanent memory में जाती हैं, और मेमोरी किस पे बेस्ड, मेमोरी कैसे काम करता है, किन चीज़ों को याद करता है। तो सबसे पहले एक पॉइंट है और एक स्टेटमेंट है जिसको आप याद कर लीजिए और इसको अपने ब्रेन में बैठा लीजिए कि कोई भी जो होता है ना, गुड और बैड मेमोरी नहीं होता है। हर आदमी का मेमोरी एक तरह है। अब डिपेंड करता है कि आप अपने मेमोरी को कैसे ट्रेन करते हैं। जैसे आप मेमोरी को ट्रेन करेंगे वैसे ही आपका मेमोरी काम करेगा। यानी कि मेमोरी दो तरह का होता है, untrained memory and trained memory. तो हमको अपने मेमोरी को ट्रेंड करना है ताकि हम अच्छे से हम कोई चीज़ों को मेमोराइज कर सके, अपने Permanent memory में हम उसको डाल सके। तो दोस्तों आइए हम डिस्कस करते हैं कि Photographic Memory Technique है क्या। तो आपको जो मैंने एग्जाम्पल दिया उससे समझ में आ गया होगा कि हमारा जो ब्रेन है, हमारा जो मेमोरी जो हम याद करते हैं चीज़ों को, वो हमारा जो क्या है फोटोग्राफ को अच्छे से याद रखता है और फोटोग्राफ में डील करता है। कोई ये भी चीज़ का पिक्चर है आपके दिमाग में अगर सेट हो जाए तो वो आसानी से याद हो जाती है। वही अगर आप पढ़ते हैं, लिखते हैं, देखते हैं, उसमें क्या है, पिक्चर से रिलेट कर देंगे तो वो चीज़ें आसान हो जाती है। तो मेमोरी को अगर Permanent में कोई चीज़ को रखना है, स्टोर करना है, तो उसके लिए आपको तीन चार पॉइंट्स उनको ध्यान देने की ज़रूरत है। और जैसे कि आपको मेमोरी को पिक्चराइज कीजिए, किसी पिक्चर से लिंक कीजिए, इमोशन से लिंक कीजिए, क्योंकि emotion into information equal to memory होता है। जो आप अपनी इन्फॉर्मेशन में अगर इमोशंस डाल देंगे, उसको किसी चीज़ से लिंक कर देंगे, तो वो जाके आपको Permanent मेमोरी में चला जाएगा। तो अब हम बात करते हैं Photographic Memory का कि वाई Photographic Memory, photographic memory क्यों जरूरत पड़ती है, क्योंकि हमारा memory refers to a process by which your brain takes in information, store the information and retrieve it later. हमारा क्या है, ब्रेन में क्या होता है, हम चीज़ों को स्टोर करते हैं और उसको बाद में रिट्रीव करते हैं। तो अगर हम पिक्चर की तरह कोई चीज़ें हमारे दिमाग में जाता है तो Permanent मेमोरी जाता है और उसको हम अच्छे से रिट्रीव कर पाएंगे, अच्छे से रिकॉल कर पाएंगे। इसलिए हमें Photographic Memory की ज़रूरत होती है। और Photographic Memory Permanent मेमोरी नहीं है, इस पर काफ़ी रिसर्च चल रहा है, क्योंकि ये क्या है, एक डेवलप करना होता है। अब इसको डेवलप कैसे करेंगे इसके बारे में एक लास्ट वीडियो के लास्ट में हम एक डिस्कस करेंगे, एक मेथड्स बताएंगे जिसको यूज करके आप अपने Photographic Memory को इजीली इंप्रूव कर सकते हैं। और ये बहुत ही इजी है और केवल आपको कुछ दिनों की प्रैक्टिस चाहिए, तो अब आप जाकर अपने Photographic Memory को इम्प्रूव कर पाइएगा, अपने मेमोराइजेशन शक्ति को बढ़ा पाइएगा। अब हम बात करते हैं कि जो Photographic Memory है क्या है। जो Photographic Memory है क्या है, ये माइंड की एबिलिटी जो हम याद करते हैं उसको कैसे अच्छे से रिट्रीव करेंगे, बहुत दिनों तक कैसे याद रखेंगे, उस पर होता है। उसके बाद हम Photographic Memory की बात करें तो photography is the ability to recall a past in detail with great accuracy just like a photograph. हम जो चीज़ें पास्ट में हमारे जो बीत गई हैं उनको हम एक फोटोग्राफ की तरह कैसे रिकॉल कर पाते हैं, कैसे अपने सामने उसको प्रकट कर पाते हैं, अपने मेमोरी से कैसे रिट्रीव कर पाते हैं, इसी को क्या बोलते हैं, Photographic Memory बोलते हैं। यानी कि the ability to remember information और विजुलाइज इमेज इन ग्रेट डिटेल। हम किसी भी चीज़ को कैसे ग्रेट डिटेल में उनको हम रिकॉल करके आपके इसको यूज कर रहे हैं, यही हमारा क्या है, Photographic Memory है। और Photographic Memory ऐसा नहीं है कि नॉर्मल मेमोरी की तरह नहीं है कि कोई जैसे डेटा को क्या करते हैं, हम कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं किसी स्टोरेज में, वो हमारा क्या हो जाता है, मेमोरी में चल जाता है, ऐसा नहीं है। इसके लिए काफ़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है और इसके लिए ये काफ़ी चीज़ों से जुड़ा हुआ है। मैंने बोला पहले ही बताया था कि अगर आप किसी चीज़ को इमोशन से और उल्टा पुल्टा करके एग्जैजरेट कर दीजिए, किसी को कुछ ऐसा कर दीजिए कि आपके दिमाग में चल, जैसे आपको याद होगा कि कोई आपके साथ कोई चीज़ बुरा होता है वो भी आपको याद होता है, को-, कोई चीज़ बहुत अच्छा होता है वो भी Permanent आपको याद रहता है। क्यों होता है? क्योंकि वो इन्फॉर्मेशन से आपके डीप इमोशन से जुड़ जाता है और आप एक पिक्चर की तरह लिंक होकर आपके दिमाग में बैठ जाता है। यही रीज़न है कि हमारे फोटोग्राफ मेमोरी जो बन जाता है और हमारे Photographic Memory में जो चीज़ चला जाता है वो लॉन्ग टर्म तक याद रहता है, उसको अच्छे से रिकॉल कर पाते हैं। अब क्वेश्चन है कि आप अपने ब्रेन क्या है, how You train your memory to be photographic. अपने मेमोरी को एक Photographic Memory में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसके कुछ तौर तरीके हैं, कुछ रूल रेगुलेशन है, कुछ टेक्निक्स है, कुछ मेथड्स हैं जिसको अपनाना बहुत ही ज़रूरी है। पहले हम बात करते हैं कुछ टिप्स की। पहला जो है कि सफिशिएंट वाटर इनटेक। हम खाने पीने की बात करते हैं, क्या हम डाइट लेते हैं, कैसे हमारा रहन सहन उस पर काफ़ी डिपेंड करता है। तो हमें क्या है, हमें वाटर इनटेक सफिशिएंट लेने की ज़रूरत है, क्योंकि वाटर जो है ना, ये हमारे जो न्यूरॉन्स के कनेक्शंस को अच्छे से इम्प्रूव करता है। हमारे लिए ऑक्सीजन, वाटर, ये सब क्या है, बहुत ही ज़रूरी है ब्रेन के लिए, हमारे मेमोरी के लिए बहुत ही ज़रूरी है, ताकि हमारे न्यूरॉन अच्छे से काम करें, अच्छे से लिंक बने। जितने न्यूरॉन के अच्छे से लिंक बनेंगे वैसे ही आपकी मेमोरी इंप्रूव होगा। हेल्दी ब्रेन फूड्स लेना जरूरी है। ब्रेन फूड्स के बारे में मैंने एक वीडियो बनाई है जिसको आप देख सकते हैं कि इंपॉर्टेंट ब्रेन फूड्स क्या है और उसको कैसे यूज करके हम अपने ब्रेन को और मेमोरी को इम्प्रूव कर सकते हैं। उसके बाद exercise, meditation and practice mindfulness. Mindfulness का मतलब क्या होता है कि जो चीज़ जैसे है, सच्चाई क्या है, रियलिटी क्या है, उसके बारे में सोचना, उसी के तरह से उसको देखना, माइंडफुलनेस की बात होती है। मेडिटेशन करने की जरूरत है, एक्सरसाइज करने की जरूरत है। उसके बाद eat less added sugar. Sugar का मात्रा अपने इंटेक में कम करना होगा आपको, शुगर कम लेना, जितना कम से कम शुगर ले सकते हैं लीजिए, वो आपके ब्रेन के लिए, अपने मेमोरी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। साउंड स्लीप होना जरूरी है, क्योंकि बोला जाता है ना कि हवा पानी के बाद कोई लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है तो हमारा नींद है। अगर हम साउंड स्लीप नहीं सो पाते हैं, हम अच्छे से नींद नहीं ले पाते तो हमारा सारा सिस्टम ख़राब हो जाएगा। इसलिए हमको अच्छे से सोना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद है प्रैक्टिस डिस्क्राइबिंग थिंग्स, चीज़ों को कैसे एक्सप्लेन करना है, रिकॉल कीजिए उसको पार्ट से, उसको प्रैक्टिस कीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। रिमेंबर बाय एसोसिएशन के साथ उसको याद कीजिए। ट्राई निमोनिक सिस्टम मैंने पहले बताया कि चंकिंग निमोनिक सिस्टम कैसे करना है, प्रैक्टिस रिपीट डिस्क्राइबिंग थिंग्स, उसका maintain level of vitamin D की जो मात्रा है उसको एक सही में से एक प्रचुर मात्रा में शरीर में चाहिए। मेंटेन ए मॉडरेट वेट, अपना वेट ज़्यादा नहीं कीजिए, वेट गेन मत कीजिए, ओवर वेट मत होइए, अपने वेट को मेंटेन कीजिए। तो ये रहा कुछ जो टेक्निक्स है, कुछ चीज़ें हैं जिनको ध्यान देना जरूरी है, तभी जाकर आपका मेमोरी एक Photographic Memory की तरह काम करेगा। अब हम बात करते हैं एक टिप्स के बारे में, और टिप्स के बारे में यही हम करेंगे। कंक्लूजन हमारा यही है कि कोई चीज़ को Photographic Memory में अगर हम कन्वर्ट कर देते हैं तो लॉन्ग लॉन्ग टर्म तक उस चीज़ को हम याद रख सकते हैं और आसानी से पूरी डिटेल को हम रिट्रीव कर सकते हैं मेमोरी। क्योंकि मेमोरी का दो पार्ट है, एक स्टोरिंग एक रिट्रीविंग। स्टोर करना से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कैसे इसको रिकॉल करते हैं, कैसे मेमोरी से रिट्रीव करते हैं। तो जब फोटोग्राफिक फॉर्म में कोई चीज़ आपको याद रहेगा तो अच्छे से उसके डिटेल को आप रिट्रीव कर पाइएगा। और इसका एक सिंपल तरीका है, मैं आपको एक टिप्स बताता हूँ। इसको क्या कीजिए, मान लीजिए आप, आप एक रूटीन बनाइए, फाइव डेज का रूटीन बनाइए। जो भी आप दिन में सुबह मॉर्निंग से लेकर शाम तक एक्टिविटी करते हैं, जो भी करते हैं, उसको सोने के पहले याद कीजिए एक एक करके। ट्वेंटी फाइव मिनट्स का रूटीन रखिए और उसमें ट्वेंटी फाइव मिनट देखिए आप मॉर्निंग से क्या क्या काम किए उसको याद कीजिए और हो सके तो इसको नोट कीजिए। ऐसे करके आप फर्स्ट दिन आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, सेकंड दिन उससे कम प्रॉब्लम होगा, थर्ड दिन आपको चीज़ें आसानी से याद हो जाएंगी। अपने दिन में क्या किया, सुबह से लेकर शाम तक आपका क्या एक्टिविटी, किससे मिला, कहाँ गए, क्या क्या एक्शन लिया आपने, वो सब आपको रिकॉल कीजिए और उसको नोट कीजिए। जब पाँच दिन तक ये चीज़ आप रेगुलर कीजिएगा, ट्वेंटी फाइव मिनट से थर्टी मिनट डेली बेसिस पे सोने से पहले, तो आपको छठे दिन के बाद आपको चीज़ें थोड़ा सा क्लियर होने लगेंगी, आपकी जो मेमोराइजेशन पावर है, इंप्रूवमेंट उसमें नज़र आएगा। तो दोस्तों इसके माध्यम से आप Photographic Memory को इंप्रूव कर सकते हैं और ये टेस्टेड है, मैंने इसको टेस्ट किया है और आप भी इसको प्रैक्टिस कीजिए और देखिए इससे आपको एडवांटेज होता है कि नहीं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये जो मेरा वीडियो है लाइफ चेंजिंग प्रिंसिपल के बारे में मैं जो बात करूँ, जो हमारे सक्सेस में कैसे सहायता प्रदान करेगा, वो आपको कहीं ना कहीं किसी न किसी फॉर्म में ज़रूर यूजफुल होगा। लेकिन इसको आप अप्लाई कीजिए, जब तक आप एक्शन नहीं लेंगे, इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, तब तक जाकर आप सही रिजल्ट नहीं पा पाएंगे और इसका सही यूटिलाइजेशन नहीं हो पाएगा, तभी आप सक्सेस और अपने गोल को अचीव कर पाइएगा। तो दोस्तों हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए सेशन के साथ, एक नए टॉपिक में, जो हमारा जो होगा, जो ज्ञान से related होगा, नॉलेज से related होगा। तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए दोस्तों। Thank you. और मैं आशा करता हूं कि आपका आने वाला जो समय होगा आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होगा और आप अच्छे से लाभ उठाएंगे।